हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का फिर से एक बार स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग देखने वाले हैं important MCQs video lecture series का ये अगला पार्ट है, जिसमें हम देखेंगे टॉपिक रहेगा हमारा कम्युनिकेशन, संचार से संबंधित। यह हमारा कम्युनिकेशन का part one first video lecture है। ये आपके इंपॉर्टेंट है UGC NET exam के लिए, CG SET exam के लिए और आगामी होने वाले अदर स्टेट के सेट एग्जाम के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सीरीज का इस वाला पार्ट को, है ना। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, while stabilizing, while stabilizing communication one should keep in mind, संचार स्थापित करते समय ध्यान रखना चाहिए। तो किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए जब हम किसी के साथ संचार करते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं ना। संचार करने वाले व्यक्ति की मानसिक स्थिति, उसकी आर्थिक स्थिति, संचार करने वाले व्यक्ति की मनोवैज्ञानिक स्थिति या फिर शारीरिक स्थिति। तो कम्युनिकेशन के लिए हमें किसको याद रख, किसको ध्यान देना चाहिए? इसका आंसर है C, psychological, psychophysical condition of the person who communicate, मतलब मनोवैज्ञानिक स्थिति को हमें पता होनी चाहिए। ये कम्युनिकेशन के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर इफेक्टिव कम्युनिकेशन करना है, अगर आप उसकी मनोवैज्ञानिक स्थिति को समझ पा रहे हैं तो आपको इफेक्टिव कम्युनिकेशन आप कर पाएंगे। ठीक है, तो पहला का आंसर क्या हो जाएगा? सी। इस चीज़ को याद रखेंगे क्योंकि इससे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कंडीशंस पे कि हम मेनली कम्युनिकेशन में कौन से कंडीशंस पे सबसे अच्छा इफेक्टिव कम्युनिकेशन होता है। तो ये आपको मानसिक स्थिति, मेंटल कंडीशन, इकोनॉमिक कंडीशन, है ना, psychology, psychophysical condition and physical condition, तो ये सब चीज़ों को आप याद रखेंगे। आंसर सी। सेकंड क्वेश्चन में चलते हैं। ए गुड कम्युनिकेटर, है ना, देख लेते हैं। ये good communicator is one who offer to his audience, एक अच्छा संचारक वह है जो अपने श्रोताओं को यह बताता है। अब अच्छा कम्युनि-, कम्युनिकेटर कौन होगा, है ना, अच्छा कम्युनिकेशन किसका होगा? जो प्लेंटीफुल ऑफ इंफॉर्मेशन क्या देता है, वो भरपूर जानकारी देता है, पर्याप्त मात्रा में आंकड़े देता है, या संक्षिप्त प्रमाण देता है, या तथ्यों की पुनरावृत्ति करता है। देखिए, बार बार अगर किसी चीज़ को रिपीट करना एक गुड कम्युनिकेशन नहीं है, है ना, अच्छा चीज़ नहीं है। दूसरा चीज़, प्रूफ देने की जरूरत भी नहीं है आपको। और रही बात है आंकड़े वाली बात है, तो आंकड़ा तो आपको एनालिस्ट, एनालिसिस में काम आता है ना, कम्युनिकेशन के लिए नहीं है वो। जब किसी चीज़ को एनालाइ-, एनालाइज करते हैं, एनालिसिस करते हैं, तब हमारे आंकड़ों का यूज़ होता है। तो अभी तो फिलहाल ये इसमें नहीं आएगा। तो अगर आप किसी के साथ कम्युनिकेशन हो रहा है, गुड कम्युनिकेटर वही होगा जो, जो भी बातें वो कर रहा है उसके बारे में भरपूर जानकारी दे, प्लेंटीफुल ऑफ इंफॉर्मेशन, मतलब हर एक चीज़ को अगर वो प्रॉपरली समझा रहा है, पूरी तरीके से आपको जानकारी दे रहा है, वही क्या है, वही एक गुड कम्युनिकेटर है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा A is the correct option. ठीक है, मैंने बता दिया आंकड़ा जो है वो, है ना, लिखा है इसमें स्टेटिक्स, ये कब यूज होगा? जब आप एनालिस्ट करेंगे। उसके बाद संक्षिप्त प्रमाण की बात अलग है, है ना, तथ्यों के पुनरावृत्ति बार बार नहीं करना चाहिए अगर गुड कम्युनिकेटर है तो। तो सेकंड का आंसर है ये। अब चलते हैं, Orkut is a part of, इस प्रकार के आपको वेबसाइट के बारे में ही पूछा जा सकता है। जैसे आर्कुट एक सोशल नेटवर्किंग साइट है, है ना, सोशल नेटवर्किंग साइट है ये, इसमें इसमें क्या करते हैं, हम दूसरे लोगों के साथ जुड़ सकते हैं, ओल्ड फ्रेंड्स के साथ, अपने पुराने दोस्तों के साथ या फिर नए दोस्तों के साथ जुड़ने का एक सोशल नेटवर्किंग साइट है। तो ये किसमें आएगा? तो ऑर्कुट निम्नलिखित का हिस्सा है। तो देखिए मैं बता दूं, ये आंसर आएगा आपका इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में आता है ये, क्योंकि इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन है ना, क्या होता है, आप किसी के साथ दो या दो से अधिक लोगों के साथ जब आप कनेक्ट करते हैं, बातें करते हैं, कम्युनिकेशन करते हो, क्या कहलाता है? इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन कहलाता है। तो ऑर्कुट किस में आएगा? ऑप्शन नंबर डी। अभी सबको समझेंगे। इंट्रापर्सनल क्या होता है, जब आप एक से बात करते हैं ना, उसको इंट्रापर्सनल बोलते हैं। वैसी मास कम्युनिकेशन जब बहुत बड़े लेवल पे, ग्रुप कम्युनिकेशन उससे थोड़ा लोअर, उससे थोड़ा कम लेवल पे, तो इन सब चीज़ों को भी आगे देखेंगे। अभी याद रखें आप, ऑर्कुट is a एक सोशल नेटवर्किंग साइट है जिसमें हम लोगों के साथ जुड़ते हैं। इसका आंसर है आपका इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। ठीक है, अब चलते हैं next question number four, communication becomes circular when, संचार तब चक्रीय हो, हो जाता है जब डिकोडर बिकम्स इनकोडर। तो सिंपल सी बात है, एक इनकोडर है जो मैसेज को इनकोड करते हैं सेंडर के साइड से, एक डिकोडर होता है रिसीवर के साइड से, मान लीजिए, है ना। तो अगर इनकोडर डिकोडर बन जाए और डिकोडर भी इनकोडर बन जाए तो एक, एक प्रकार से क्या हो जाएगा, एक चक्रीय प्रक्रम हो जाएगा, ये एक सर्कुलर हो जाएगा, है ना, कम्युनिकेशन। तो इसीलिए लिखा है कि संचार तब चक्रीय हो जाएगा जब डिकोडर और इनकोडर बन जाता है। तो डिकोडर बिकम्स इनकोडर, इस चीज को भी याद रखेंगे आप। अगर आप फीडबैक एब्सेंट है, मतलब फीडबैक मिलेगा नहीं तो भी खत्म है। सोर्स को क्रेडिबल नहीं बना सकते ना चैनल is clear. तो इसका आंसर क्या होगा, डिकोडर बिकम्स इनकोडर, तब कम्युनिकेशन क्या हो जाएगा, सर्कुलर हो जाएगा। ठीक है, आंसर ए। अगला चलते हैं फिफ्थ नंबर में, डाई डाइडेक्टिक कम्युनिकेशन is, उपदेशात्मक संचार क्या है। सिंपल सी बात है, उपदेश वाली बात है ना, कहाँ पर दिखेगा आपको, ये दिखेगा आपको ऑर्गेनाइजेशन में, संगठन में दिखता है। संगठन में क्या होता है, ऊपर वाले नीचे को उपदेश देते हैं, है ना। तो उप, उपदेशात्मक संचार इसीलिए बोला जा रहा है कि ऊपर वाले अपने से नीचे वाले ऑर्गेनाइजेशन में अलग-अलग लोगों को अलग-अलग उपदेश दिया जाता है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, उपदेशात्मक संचार आपको कहाँ देखने को मिलेगा, तो ऑर्गेनाइजेशनल में देखने को मिलेगा, संगठनात्मक में देखने को मिलेगा। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा, फिफ्थ का आंसर हो जाएगा सी। चलते हैं सिक्स क्वेश्चन पे, communication with one self is known as a, स्वयं के साथ संचार को इस रूप में जाना जाता है। तो समझिए, अब अपने आप से जब बातें करेंगे ना, उसको किस प्रकार के संचार कहा जाता है, बोला उस टाइप के कम्युनिकेशन को क्या बोलते हैं, तो उस कम्युनिकेशन को हम बोलते हैं इंट्रापर्सनल। अभी अभी हम लोगों ने देखा, अभी हम लोगों ने ऊपर में देखा इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। तो इंटरपर्सनल में हम लोग दूसरे लोगों के साथ जब कम्युनिकेट करते हैं तो, लेकिन हम खुद के साथ अपने आप से बातें करते हैं, है ना, स्वयं के साथ जब संचार को इस रूप में जाना जाता है तो उसको क्या बोलते हैं, इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन, अंतर्वैयक्तिक संचार, देख लीजिए, है ना। तो आंसर डी, इंटर और इंट्रा में कंफ्यूज नहीं होंगे, इंट्रा में आपको स्वयं के साथ है और इंटर में दूसरों के साथ है। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, सिक्स का आंसर हो जाएगा डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The type of communication that the teacher has in the classroom is termed as a, शिक्षक द्वारा कक्षा में किए जाने वाला संचार का प्रकार कहलाता है। तो जो क्लास में टीचर आकर के जो क्लासेस लेता है उसको किस प्रकार का कम्युनिकेशन बोलेंगे, तो वो कहलाता है आपका सेवन का आंसर क्या हो जाएगा, सेवन का आंसर हो जाएगा इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। याद रखना है। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि ये दो पर्सन के बीच में या दो से अधिक पर्सन के बीच में एक छोटे लेवल पे जब बात होता है ना, बहुत कम लोग आपस में कनेक्ट होते हैं, तो कहलाता है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, ठीक है। लेकिन अगर ग्रुप कम्युनिकेशन बोलेंगे तो उससे थोड़ा बड़े लेवल पे बात करेगा ये। और मास कम्युनिकेशन और ज़्यादा और ज़्यादा ये टीवी मीडिया जो होता है ना, टीवी के थ्रू या सोशल मीडिया के थ्रू जो भी हम बहुत सारे लोगों के साथ कनेक्ट हो रहे हैं, यूट्यूब के थ्रू बहुत सारे लोगों के साथ कनेक्ट हो रहे हैं, ये सब मास कम्युनिकेशन कहलाएगा, ठीक है। उससे थोड़ा ग्रुप कम्युनिकेशन। लेकिन क्लासरूम का जो याद रखेंगे इसको, जो क्लासरूम का कम्युनिकेशन क्या कहलाता है, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन कहलाता है, क्योंकि पारस्परिक संचार होता है दो या फिर दो से ज़्यादा लोगों में, क्योंकि क्लासेस मैक्सिमम पचास साठ लोगों का क्लासेस होता है, है ना। अगर हम नॉर्मल क्लास की बात करें तो इस प्रकार के शिक्षकों के द्वारा कक्षा में लिया जाने वाला संचार क्या कहलाता है, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन कहलाता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसमें कंफ्यूजन थोड़ा बहुत हो सकता है कि आप ग्रुप कम्युनिकेशन को भी टिक लगा दें, है ना, तो इस चीज़ को याद रखेंगे। चलते हैं, सेवन का आंसर क्या हो गया, सात का आंसर है ए, इंटरपर्सनल, ठीक है। आठवां नंबर पे चलते हैं। Chinese cultural revolution leader Mao Zedong used, है ना, type of communication to talk to the masses is known as a. तो चीनी सांस्कृतिक क्रांति के सेना माओ त्से तुंग ने जनता से बात करने के लिए एक प्रकार के संचार का इस्तेमाल किया। अब देखो, कोई भी नेता अगर है ना, चाहे देश की प्रधानमंत्री हो या कोई भी नेता हो, अगर वो लोगों के साथ बात करना चाहते हैं तो सिर्फ एक ही तरीका है, मीडिया के थ्रू, जिसको बोलते हैं मास लाइन कम्युनिकेशन, है ना, मास कम्युनिकेशन कहलाता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों तक जुड़ना है, वो क्या कहलाता है, मास कम्युनिकेशन कहलाता है। मैंने पहले भी बोला है मास कम्युनिकेशन क्या होगा, जैसे बहुत ज़्यादा लोगों तक आपको पहुंचना है तो उस टाइप के कम्युनिकेशन को बोलते हैं मास कम्युनिकेशन। ये कैसे हो सक, कैसे पॉसिबल है बहुत सारे लोगों तक पहुँचना, मीडिया के थ्रू, है ना, मीडिया, ठीक है, न्यूज़ चैनल, इन सब के माध्यम से जो हम पहुंचते हैं तो क्या कहलाएगा ये, मास लाइन कम्युनिकेशन, ठीक है। Mass line communication is the correct answer of question number eight. Nine number में चलते हैं, the English word communication is derive from the words. तो कहाँ से मिला कम्युनिकेशन वर्ड, तो आंसर है इसका ए, कम्युनिस्ट एंड कम्युनिकेयर। याद रखेंगे कम्युनिस्ट भी होगा और कम्युनिकेयर वर्ड जो है इसका यहाँ से आपको कम्युनिकेशन वर्ड डिराइव हुआ है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, means of grape vine communication. देखिए ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन किसको कहा जाता है, तो याद रखेंगे आपको इनफॉर्मल जो बातें होती है, मतलब जिसमें कोई है ना फॉर्मेलिटी नहीं है। आप रेंडमली देखे होंगे एक ए पर्सन है, कोई आर पर्सन है, बहुत सारे लोगों के साथ आपस में बातचीत कर रहा है, वो, वो लोग भी बहुत सारे लोगों के साथ बातचीत कर रहा है, तो इस प्रकार जो कम्युनिकेशन जनरेट हो जाता है ना पूरे सिस्टम का, ये कहलाता है इनफॉर्मल। कोई फॉर्मल नहीं है, अनौपचारिक है, कोई औपचारिक नियम कानून में नहीं है, रेंडम हम जो भी बात कर रहे हैं वो सब क्या कहलाता है, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन। तो ये उसी को नाम दिया गया है क्योंकि ये ग्रेप वाइन मतलब अंगूर के जैसा दिखता है ना, जिस प्रकार से अंगूर का आप देखे होंगे जो गुच्छे होते हैं उसी प्रकार से ये भी आपको कम्युनिकेशन देखने को मिलता है, इसी वजह से इसको ग्रेप वाइन कम्युनिकेशन कहा जाता है। तो याद रखेंगे grape vine communication is a informal, अनौपचारिक होता है, ठीक है।
टेंथ का आंसर हो गया B. Next question, telephone is example of, telephone किसका उदाहरण है? तो टेलीफोन जब आप किसी के साथ फोन में बात करते हैं ना, किसी के साथ फोन में बात करेंगे मोबाइल फोन में, तो आप बोलेंगे तो वो सुनेगा, फिर वो बोलेगा तो आप सुनोगे, तो मतलब ये क्या है, एक लीनियर है, ये एक लीनियर कम्युनिकेशन है ये, है ना, याद रखेंगे रैखिक संचार, मतलब टेलीफोन is example आप क्या है, एक लीनियरली वो फ्लो होता है ना मैसेज उसमें, ठीक है, तो लीनियर कम्युनिकेशन आप याद रखेंगे, सर्कुलर याद नहीं रखना है आपको, ठीक है, लीनियर कम्युनिकेशन। इलेवेंथ का आंसर क्या है, डी, सॉरी ए, इलेवेंथ का आंसर है ए, ठीक है, लीनियर कम्युनिकेशन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The mode of communication that involves a single source transmitting information to a large number of receivers simultaneously. संचार का वह तरीका जिसमें एक ही स्रोत द्वारा एक बड़ी संख्या में प्राप्तकर्ताओं को सूचना प्रेषित की जाती है उसे कहा जाता है। इसका भी आंसर क्या होगा, इसका भी आंसर होगा ट्वेल्व का आंसर होगा आपका बी, मास कम्युनिकेशन। मैंने पहले भी बताया है, सोर्स एक है लेकिन सूचनाओं को पहुंचाना बहुत लोगों तक है, प्राप्तकर्ताओं की संख्या बहुत ज्यादा है, तो क्या कहलाता है, मास कम्युनिकेशन, ठीक है। ट्वेल्व का आंसर भी B. Formal communication tends to be fast and flexible. देखिए इसमें क्या लिखा है, औपचारिक संचार तेज और लचीला होता है, गलत बात है। अगर औपचारिक है, अगर वो फॉर्मल है, है ना, फॉर्मल मतलब जो प्रॉपरली नियम कानून से जो बातचीत होता है, बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन में, बड़े बड़े संस्थाओं में लेटर निकलता है, लेटर निकलने के बाद कम्युनिकेशन होता है, मतलब जो फॉर्मल है, औपचारिक तौर पे जो होता है वो फास्ट नहीं हो सकता, क्योंकि वो रूल्स एंड रेगुलेशंस के तहत ही आप तक बातें वो पहुंचेंगी। किसी भी चीज़ का नोटिफिकेशन निकलता है तो ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली आज निकल गया है ना, वो एक संचालनालय होगा, फिर मंत्रालय पे जाएगा, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन है, जिस भी विभाग से वो जाना है, फिर उसके बाद जिस भी संस्था को जाना है जो नोटिफिकेशन निकालेगा, तो प्रॉपरली एक चैनल के थ्रू आपको उस नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। तो ये कहलाता है आपका फॉर्मल कम्युनिकेशन, जो एक फॉर्मेलिटी के थ्रू पूरा होते होते आप लोगों तक पहुंच रहा है, तो कहलाएगा फॉर्मल कम्युनिकेशन। तो ये फास्ट तो होगा नहीं, ये थोड़ा स्लो हो जाता है, क्योंकि फॉर्मली जब आपको पूरे नियम से पहुंचोगे ना तो फॉर्मल नहीं हो पाएगा, वो फास्ट नहीं हो पाएगा, स्लो हो जाता है। तो पहला स्टेटमेंट गलत। औपचारिक संचार सूचना का एक व्यवस्थित और व्यवस्थित प्रवाह, ये सही स्टेटमेंट है। औपचारिक मतलब फॉर्मल, फॉर्मल मतलब उसमें रूल्स एंड रेगुलेशन लगा हुआ है, तो एक व्यवस्थित भी होगा और व्यवस्थित प्रवाह भी होगा, फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन भी ऑर्डरली होगा और सिस्टमेटिक भी होगा। तो A is correct but R is, sorry A is false but R is correct, याद रखना है आपको, है ना। फर्स्ट वाला गलत है, सेकंड वाला सही है, तो आंसर नंबर डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following are the characteristic feature of the communication, संचार की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं हैं। अब देखिए चार है, उसके बाद नीचे इसका ऑप्शन भी दिया हुआ है। सबसे पहले देख लेते हैं, communication involves exchange of ideas, facts and opinion, सही स्टेटमेंट है। संचारों में विचारों का, तथ्यों का और राय का आदान प्रदान होता है, सही बात है, है ना। संचार में सूचना और समझ दोनों शामिल होते हैं, सिंपल सी बात है, इसमें इंफॉर्मेशन भी होगा और अंडरस्टैंडिंग भी होता है। संचार एक सतत प्रक्रिया, कंटिन्यूअस प्रोसेस है, ये भी हम लोगों ने पढ़ा है कि जो कम्युनिकेशन है वो कंटिन्यूअस प्रोसेस है, कभी रुकता नहीं है वो, है ना।
और एक चक्रीय प्रक्रिया भी, सर्कुलर प्रोसेस भी, जब हम मैं बता रहे सेंडर और रिसीवर अगर मैसेज को ये लिया, उसके बाद मैसेज का रिप्लाई फिर ये किया, मतलब ये क्या हो जाएगी, एक सर्कुलर प्रोसेस भी है। तो सभी स्टेटमेंट सही स्टेटमेंट है कम्युनिकेशन को लेकर के। तो आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा A B C D is the correct option, ठीक है। तो D is the correct option of question number 14। चलते हैं 15 नंबर क्वेश्चन पे। Which of the following is a characteristics of interpersonal communication? Interpersonal communication का कैरेक्टरिस्टिक्स गुण क्या है, विशेषताएं क्या है ना, तो इसको याद रखेंगे। या केंद्रित भी होता है, मतलब फोकस्ड भी होता है। इंटरपर्सनल में क्या होता है, दो पर्सन के बीच और दो से ज़्यादा पर्सन के बीच, है ना। तो दो पर्सन के बीच है या तो वो फोकस्ड भी हो सकता है, और बहुत सारे लोग हैं तो ज़्यादा लोग होंगे तो अनफोकस्ड भी हो सकता है। कभी कभी वो केंद्रित भी होता है, कभी कभी अनकेंद्रित भी होता है। तो दोनों इसका आंसर है, आंसर इसका ए है, एक अकेंद्रित भी है और अकेंद्रित दोनों है, तो फोकस्ड और अनफोकस्ड भी, ठीक है। It is not participation, गलत है ये, है ना। भागीदारी इसमें होता है। दार्शनिक, it is दार्शनिक भी नहीं है ये, और ये एक मेट्रो मेटाफोरिकल है, ये भी नहीं है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है फर्स्ट, 15 का फर्स्ट, ठीक है। चलते हैं अब। एक customer write a write to bank, है ना, kindly send me the student. देखिए यहाँ पे लिखा है, एक ग्राहक बैंक को लिखता है, कृपया मुझे पिछले तीनों, तीन महीनों के दौरान मेरे बचत बैंक खाता ए में किए गए लेन देन का विवरण दे। अगर बैंक को आप लेटर लिखते हो कि आपके बैंक का लेन देन का आपको विवरण चाहिए, तो उसे क्या कहलाएगा, संचार के इसे संदर्भ में कहा जाता है, उसको कहा जाता है मैसेज। क्या कहा जाता है, संदेश कहा जाता है, ठीक है। इस प्रकार के जब हम मैसेज लिखते हैं ना, हम नॉर्मली हम जानते हैं अगर हमें कंप्लेन करना होता है बैंक में या किसी भी संस्था में, तो हम उनको मैसेज भी करते हैं, है ना। तो उसी को यहाँ पर पूछ रहा है, ठीक है। 16 का आंसर बी। चलते हैं 17 क्वेश्चन पे। एक communication process can be considered complete when, संचार प्रक्रिया को तब पूर्ण माना जाता है जब क्या होता है, the receiver understand the message, प्राप्तकर्ता संदेश को जब समझता है। देखिए अब अगर आप संचार को कंप्लीट, एक कंडीशन ऐसा भी आ सकता है, कंप्लीट आप तब मानेंगे जब वो रिसीवर तक पहुंच गया, है ना। सेंडर ने मैसेज को सेंड किया और रिसीवर तक पहुंच गया, तो ये कंप्लीट नहीं है। कंप्लीट कब होता है, जब रिसीवर उस मैसेज को समझे, है ना। आप अगर आप क्लासेस ले रहे हैं, क्लास में अगर आपने पढ़ा करके चला गया, पढ़ा करके चले गए आप, लेकिन वो स्टूडेंट लोग समझे ही नहीं, तो वो कम्युनिकेशन नहीं माना जाएगा, क्योंकि आपके, आपने एक तरफा कम्युनिकेशन कर दिया उनसे, है ना। जब तक वो चीज़ों को समझ जाते हैं ना, तब उस चीज़ों को हम मान सकते हैं कि वो कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो इस चीज़ को भी याद रखेंगे, जब प्राप्तकर्ता संदेश को समझ जाता है तब हम मानते हैं कि संचार की जो प्रक्रिया है वो पूरी तरह से पूर्ण हो गया, ठीक है। 17 का आंसर क्या हो जाएगा, डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब देखिए इस टाइप के क्वेश्चन है ना। तो match the following type of communication with their distinguish example, ठीक है। तो देखिए फॉर्मल कम्युनिकेशन, जो औपचारिक संचार कहाँ पर होगा, औपचारिक संचार होगा आपका मेमोज। मेमोज मतलब होता है ज्ञापन या मेमोरेंडम।
है ना, जो भी कंपनी अपने क्या निकालता है, मेमोरेंडम निकालता है ना, ज्ञापन सौंपता है, वो वो औपचारिक होता है, पूरा एक नियम कानून के थ्रू आपको देखने को मिलेगा। तो पहला आंसर क्या हो जाएगा, ए का third. Informal communication, group communication, जो समूह में श्रृंखला में जो बहुत सारे लोग आप ग्रुप में बैठ कर जो डिस्कशन करेंगे उसका कोई रूल्स एंड रेगुलेशन तो होता नहीं उसमें, तो क्या कहलाएगा, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन, अनौपचारिक हो जाता है, कोई औपचारिक उसमें नियम कानून नहीं है, ठीक है, ये क्लियर हो गया। तो बी का हो गया आपको फोर्थ। आउटवर्ड कम्युनिकेशन मतलब बाह्य संचार, बाह्य संचार किसमें होता है, गवर्नमेंट एजेंसीज में। अब ऐसा समझ लीजिए एक एजेंसी गवर्नमेंट की ए है, एक एजेंसी गवर्नमेंट की बी है, और बहुत सारी एजेंसियां हैं गवर्नमेंट्स की, इनका आपस में भी तो कम्युनिकेशन होते रहेगा, कनेक्टिविटी रहेगा ना। तो ये सब आपस में जो ऑर्गेनाइजेशन गवर्नमेंट की जो एजेंसीज हैं इनके आपस में जब इनके बीच में कम्युनिकेशन होता है वो कहलाता है आपका आउटवर्ड कम्युनिकेशन, ठीक है। उसके बाद है इनवर्ड कम्युनिकेशन। इनवर्ड कम्युनिकेशन होता है सर्कुलर, याद रखेंगे आप। जैसे देखिए आंतरिक संचार, आंतरिक संचार मतलब होता है परिपत्र। परिपत्र कोई भी एक संगठन है, मान लीजिए संगठन ए के अंदर या ऑर्गेनाइजेशन ए के अंदर जो भी डिस्कशन होगा ना, जो भी कम्युनिकेशन होगा अपने नीचे लेवल पे अपने अधिकारी कर्मचारियों के लिए परिपत्र जारी करके या सर्कुलर, उसको इनवर्ड कम्युनिकेशन कहलाते हैं, क्योंकि वो एक संगठन के अंदर में भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका आंसर आप हम लोग मैंने बता दिया है, है ना। तो 18 का आंसर क्या है, एग्जैक्ट आंसर अगर देखेंगे जो मैंने बताया उसी को आप लिख सकते हैं। ए का क्या है थर्ड, देख लीजिए ए का किसमें है, थर्ड इसमें है ना, ए का थर्ड, ठीक है। आप देख लीजिए अट्ठारह का आंसर क्या हो जाएगा, अट्ठारह का आंसर है ए, ठीक। और अब चेक कर सकते हैं। अब आते हैं identify the correct sequence of one way process of communication from the following sequence. तो कम्युनिकेशन का होल प्रोसेस होता कैसे, सबसे पहले सेंडर होता है जो मैसेज को सेंड करता है, फिर वो मैसेज इनकोड होता है, इनकोड होने के बाद वो मैसेज बन जाता है। सेंडर पहले क्या करता है, मैसेज बनाता है, मैसेज बना के उसको इनकोडिंग करते हैं, इनकोडिंग करने के बाद वो मैसेज बनता है, मैसेज कहाँ जाता है, चैनल के थ्रू, फिर चैनल के थ्रू जाता है वो, फिर उसको रिसीवर डिकोड करता है, डिकोड करने के बाद वो रिसीवर उसको पूरी तरह से समझ पाता है। तो ये एक प्रोसेस को आपको याद रखना होगा, कम्युनिकेशन का पूरा एक प्रोसेस है ना। सेंडर के बाद सेंडर इनकोड करता है, याद रखेंगे, सेंडर इनकोड करता है मैसेज को और रिसीवर डिकोड करता है मैसेज को। तो answer B is the correct option of 19 question, ठीक है। चलते हैं फिर से एग्जाम्पल देखो, वन टू वन कम्युनिकेशन है ना, एक से एक कम्युनिकेशन होता है उसको बोलते हैं हम लोग इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, याद रखना क्या बोलेंगे, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। उसके बाद क्या है आपका, है ना, वन टू नन, है ना, एक से कोई नहीं, मतलब अपने आप से बात करना, किसी और से बात ही नहीं करना है, क्या कहलाता है, मैंने बताया था इंट्रापर्सनल। सबसे पहला क्या हो गया इंटरपर्सनल, फिर इंट्रापर्सनल, फिर वन टू मेनी, एक वन टू मेनी मतलब एक जन है बहुत लोगों के साथ बात करेगा तो वो क्या कहलाता है, मास कम्युनिकेशन। और मेनी टू मेनी मतलब अनेक से अनेक लोग आपस में बात करेंगे तो फिर वो क्या कहलाएगा, नेटवर्क कम्युनिकेशन, क्योंकि अलग अलग लोग बहुत सारे लोगों के साथ कनेक्ट होते जाएंगे तो एक नेटवर्क जैसे आपको दिखेगा वो, है ना, एक नेटवर्क लेन देन संबंधी कनेक्शन कहलाता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ए का थर्ड, आप देख सकते हैं ए का थर्ड, बी का फोर्थ था, सी का फर्स्ट है और डी का सेकंड है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसको अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
Identify the correct sequence of communication in development, ठीक है, संचार विकास में चरणों की सही अनुक्रम की पहचान कीजिए। अब देखिए जो हमारे जो पुराने इतिहास में अगर हम देखते हैं, प्राचीन इतिहास एंशिएंट हिस्ट्री में जाकर के, तो किस प्रकार से कम्युनिकेशन होता था और उसका डेवलपमेंट कैसे हुआ, इसके बारे में ये पूछ रहा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा है गुफा चित्रकारी, मुद्रण के लिए लकड़ी के ब्लॉक में पहले लिखा गया, फिर भाषाओं का विकास हुआ, फिर धातु मुद्रा मेटल प्रिंटिंग हुआ, एक्टा ड्यूरना करके है, एक्टा ड्यूरना ये होता है कि रोम, रोम साम्राज्य में, है ना, न्यूज़पेपर का जो पब्लिकेशन होता था उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपको देखने, देखने को मिला था केव प्रिंट, केव पेंटिंग, मतलब गुफा में चित्रकारी हुआ, पेंटिंग्स हुआ, उसके थ्रू कम्युनिकेट करते थे लोग, आपस में संचार करते थे। उसके बाद हम देखेंगे लैंग्वेज का डेवलपमेंट हुआ, धीरे धीरे लोगों के बीच आपस में बातचीत करने के लिए लैंग्वेज का डेवलपमेंट हुआ। उसके बाद थर्ड में आएगा आपका वुडन ब्लॉक्स पर प्रिंटिंग, मतलब लकड़ी पर भी लोगों के द्वारा लिखना स्टार्ट करना स्टार्ट कर दिया गया, प्रिंटिंग करना स्टार्ट कर दिया गया, थर्ड हो जाएगा। फिर आपका एक्टा ड्यूरना आता है, फिर लास्ट में आता है आपका प्रिंटिंग, ठीक है। तो क्या हो जाएगा देख लीजिए, B D C, B D C, B D C A E, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है बी, आपका करेक्ट आंसर है। इस प्रकार के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, है ना, कम्युनिकेशन का एंशिएंट अगर हम प्राचीन बारे में बात करेंगे तो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इंट्रापर्सनल, देखिए फिर आगे इंट्रापर्सनल मतलब विद इन वन सेल्फ, अपने आप में बात करना मैंने पहले ही बोला हूं। इंटरपर्सनल मतलब बिटवीन पर्सन, ग्रुप मतलब with in a small organisation. देखिए ग्रुप, ग्रुप मतलब विद इन ए स्मॉल, एक छोटे से संगठन के भीतर जब बात होती है ना तो वो ग्रुप कहलाएगा। लेकिन मास में क्या होगा, large number of unknown audience, अज्ञात दर्शकों की बड़ी संख्या के साथ जब आप, जब आप बात करते हैं ना, वो कहलाता है आपका मास कम्युनिकेशन। तो ये हो गया, एक किसमें आ जाएगा, एक आ जाएगा आपका विद इन वन सेल्फ मतलब स्वयं के भीतर को इंट्रापर्सनल, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक है, इंटरपर्सनल और इंट्रापर्सनल में, ठीक है, अव्यक्तिक जो मैंने यहाँ बताया था ऊपर में उसको आप देख लीजिए, ठीक। तो इस प्रकार से आप इसको फाइंड कर सकते हैं। तो आंसर इसका 22 का आंसर है डी, इसको भी मैंने बता दिया, एक्सप्लेन कर दिया, आप देख सकते हैं, ठीक। अब चलते हैं लास्ट क्वेश्चन पे। गिवन बिलो टू स्टेटमेंट दिया है। सबसे पहला देखते हैं, communication has the power of persuade information and disinform, है ना, संचार को समझाने, सूचित करने और गलत सूचना देने की शक्ति होती है। तो सही स्टेटमेंट है। संचार अगर चाहे, है ना, तो अलग-अलग प्रकार की सूचनाओं को गलत भी दे सकता है, सही भी सूचित कर सकता है। कम्युनिकेशन में इतना तो पावर होता है। स-, प्र-, प्रचार की प्रक्रिया प्रेरक होने के लिए इसके तत्वों के बीच अंतर की रेखा को पारदर्शी बनाती है, है ना। The process of propaganda makes the line of distinction transparent between its elements for being persuasive, है ना, परसुएसिव, ठीक है। तो इसमें होता यह है कि जो भी प्रोपेगेंडा है ना, चाहे मीडिया अगर कोई भी चीज़ें हो जो संचार को प्रसारित कर रहा है, वो अगर चाहे तो उस संचार को किस प्रकार से कन्वर्ट करना है वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। मतलब दूसरा भी स्टेटमेंट सही है कि जो प्रोपेगेंडा होता है, जो इनके बीच में थोड़ा बहुत डिफरेंस है वो रहा है ना, बीच में अंतर की रेखा को पारदर्शी बनाती है। तो दोनों स्टेटमेंट सही स्टेटमेंट है, दोनों का रीजन भी सही है। तो both A in statement are true and R is the correct explanation of A. तो इस, इस चीज़ को आप याद रखेंगे। देखिए यहाँ पे यही बोला है कि संचार के माध्यम से सही गलत भी हम बता सकते हैं, और हम अगर एक प्रोपेगेंडा अगर एक है ना, प्रक्रिया जो प्रचार करने के लिए जो प्रक्रिया हम यूज़ करते हैं उसके थ्रू हम इसको सही गलत या जो भी कुछ बना सकते हैं, मतलब दोनों स्टेटमेंट सही है और दोनों का रीजन भी सही है, ठीक है। तो ये हो जाएगा 23 का आंसर है ए। तो इस प्रकार से आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही रहेगा और इसमें हम लोगों ने 23 Important MCQs Questions को देखे हैं कम्युनिकेशन से संबंधित, संचार से संबंधित, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपको डिफरेंस पता होना चाहिए, इंट्रा, इंटर, ग्रुप, मास, इस प्रकार के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना। अगर इस, इस वीडियो लेक्चर का आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आपको College Knowledge जो मोबाइल ऐप है, tele sorry Google Play Store से डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर इसको अपलोड कर दिया जाएगा। Important MCQs वाले सेक्शन सीरीज में देख सकते हैं ना। तो ऐप को डाउनलोड करना है, वहां पर आपको पूरा पीडीएफ मिलेगा और जितने भी मैंने Important MCQ series का वीडियो लेक्चर कराया है सबका पीडीएफ आपको उस मेरे mobile app College Knowledge mobile app पे आपको मिल जाएगा। डाउनलोड भी कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अपने, सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में इसका अगला पार्ट लेकर के। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।